दोस्तों, पति की मृत्यु के बाद उसके जो उत्तराधिकारी होते हैं वो Hindu Succession Act के तहत यानी हिंदू उत्तराधिकार कानून के तहत पत्नी होती है, बेटा होता है, बेटी होती है दोस्तों, और उसकी माँ होती है। ये क्लास वन उत्तराधिकारी हैं दोस्तों, जिनके पास एक व्यक्ति अगर बिना किसी विल यानी वसीयत के वो खत्म हो जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है, तो प्रॉपर्टी इन लोगों में चली जाएगी। इस तरीके से पति की मृत्यु के बाद पत्नी उसके संपत्ति में एक हिस्सेदार बन जाती है। दोस्तों, पत्नी को अगर तलाक दे दिया गया है या उसने खुद से तलाक लिया हुआ है अपने पति से, तो ये जो Succession Act है जिसके तहत एक मृत पति यानी पति की मृत्यु के बाद प्रॉपर्टी पत्नी को जाती है, वो कानून लागू नहीं होगा। एक divorced wife यानी तलाकशुदा महिला अपने पति की मृत्यु के बाद उसकी संपत्ति का कोई भी हिस्सा नहीं ले सकती।